हेलो एवरीवन वेलकम टू आल इन नेक्स्ट फ्रेम गाईज आप सभी के लिए के विएस की वेकैंस एक बहुत बड़ी अपडेट है बट हमें यह आइडिया होना बहुत ज़रूरी है कि इस बार के विएस में कट आफ कितनी जा सकती है फिकोज जो पहले एक्जैम होते थे वो सारे एक्जैम से हुम पेटरण पे थे इस बार एक्जैम का पैटरण चेंज कर दिया तो जब यहाँ पर पैटरण चेंज होगा तो क्या होगा exam में cut off भी जादा हो सकती है और कम भी हो सकता है तो finally हम बात करें तो कम तो होती ही नहीं है जादा ही जादा होती है cut off हमेशा बढ़ता है कम नहीं होता cut off हमेशा बढ़ता है तो कितना बढ़ सकता है आज हम उसी को discuss करेंगे कि इस बार KBS PRT में क्या cut-off रहने की उम्मीद है तो गैस यह दि मैं बात करूँ पहले एक्जैम्स में क्या होता था कि CTAT CTAT वाले देखो अपियर होते थे अब CTAT के बच्चे 15-20 लग तो होते ही है अब यह भी अपियर है अब अपियरिंग जो है इन्होंने भी फॉर्म को भड़ दिया CTAT वाले जिनका क्वालिफाइन नहीं है तो यह भी क्या करते थे के भी इसकी वाकैंसी में अप्लाई कर देते थे तो अब अप्लाई यह जो है इस बार से 2022 की वाकैंसी में अप्लाई नहीं कर पाएंगे तो जब यह अप्लाई नहीं करेंगे तो यहां से एक बैनेफिट है उनके लिए जिन्होंने क्वालिफाइ पहले से क्या हुआ है यह तो आप कहीं भी एपियरिंग वाले कैंड़ेट फाइट में ही नहीं है रॉस्त पौइट ये फाइट में नहीं है अब second एक्जाम पैटरन आप उननेवां अब और गयरिवड होगा तो पहले यह है अब 150 मार्क के कोशन्स होते थे अब 180 का हो गया अब 180 मार्क का पेपर होगा तो पहले 150 था अब 180 है अब 180 यह धाई घंटे दिया गया और यहां पर थ्री आर्स का आपको टाइम दिया जाएगा अब इस में भी एक ट्विस्ट है कि यहां पर साइंस पूछता था आप यहां पर साइंस हाई ही नहीं दिया के दो app कामन फो में CDP तो यह तो बहुत है को CDP में साइंटिस्ट के नाम करना थोड़ा डिफिकल्ट है और बाकी आप नहीं भी पढ़ाना आपने तो आप अपने कॉमन सेंस से आप एजे टीचर आजियूम कर लो और आप सारे आंसर्ज रिपलाई कर सकते हो सारे आंसर्स दे सकते हो आप अपने आपको टीचर आजियूम करो और स्टूडेंट को आप कैसे सिखा सकते हो वहीं आपका CDP में पूछा जाना है तो यहाँ पर कुछ भी ऐसा मु पर गई जनरल 95 आउट ओफ 150 आउट ओफ 150 मार्क जनरल की है 95 अब यहां जो 95 मार्क्स है आप सोचके देखो 95 मार्क्स 2018 में था अब एक्जाम पैटरन चेंज हुआ एक्जाम कितने का है 1500 मार्क्स का आप से एक्जाम कंड़क्ट कराया जा रहा है अब इस 1500 मार्क में कितना कट अफ जा सकता है देखो 2018 चार साल का गैप फोर यर का गैप तो जो स्टूडेंट कंटीन है उसलिए तैयारी कर रहे है वो कट अफ को तो बढ़ाएंगे पहली बात कट अफ बढ़ाएंगे एक्जाम पैटरन चेंज हुआ उससे ज़्यादा असर नहीं पढ़ने वाला कट अफ इस बार इंक्रीज होगी कट अफ क्या होगा इंक्रीज होगा तो फाइनल यह थी हम बात करें कि जहां पर आपका सेलेक्शन आप सेफ जोन में हो तो सेफ जोन के यह थी हम बात करें तो नहीं भी तो आप 110 मार्क 110-2 20 मार्क के बीच में स्कोर करो यह बिलकुल ही सेफ जोन है और 120 का तो मानके ही चलो 120 अगर आप मानके चलते हो तो आप नहीं भी तो 105-110 के आसपास पहुँच जाओगे यहां पर आप पहुँच जाओगे आपके सेलेक्शन को कोई भी नहीं रोग सकता क्योंकि कटफ इससे उपर नहीं जाएगी क्योंकि एक्जाम पैटरन चेंज हो रहा है और एक केविएस का जो एक खास बात है कि केविएस जो अपने एक्जाम को कंड़क्ट बहुत ही जल् चे महीने आठ महीन दस महीने का ऐसा टाइम नहीं होता है केविएस हमने एक्जाम को जल्दी कंड़क्ट कराता है तो वही स्टुडेंट इसको क्वालिफाई भी कर पाते हैं जो कंटिनेशले प्रिप्रेशन में है ऐसे नहीं कि दो दिन पढ़ा चार दिन गया तो उनकी प आप मान के चलो जो जनरल कैटिग्री है 110 के आसपास स्कोर करो आउट ओफ 180 आप सेफ जोन में रहोगे और एक्जाम क्वालिफाई होगा ही होगा 110-120 के बीच में आपने स्कोर करना है तो गाइस होप सो कटफ आपको समझ में आग और इसी के अकोर्डिंग हमने प्रिप्रे प्रिशन फायदे में रहोगे सो गाइस ऑल दा बेस्ट थैंक्यू वैरी मच अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले ना और आप मैट्स रीसरेंग यह सारी वीडियो आपको प्रवाइड होती रहेंगी के वेस्ट के कम्प्लीट से लिए बस ओल दा बै करना लेकर मेड़े में में और आप होनगा को तो स्थाबियो के वे वसे ब oil। मेदल आपी वेस्टेंग को प्रवाइड ने किस अल दाब ह।